हुआ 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 है हम लोग आज के शेप्टर में हम लोग जब पुढ़ने वाले हैं बाइनोमियल थिवरं बायो नोमियल थिवरं थिवरं थिए क्या होता है फिर रम्य होता है इसने क्या होता है इतने इंपोर्टेंट टोपिक मतलब जो भी टॉपिक के लेवल से ब्लों बढ़ह जाता है एप्लस वीट इपाउर अगर होल जीरो देता है तो हम लोग के पास बहुत सरा असरो होता बहुत सारा हम लोग के पास एंसर आता है वो टॉपिक क्या होता है कि अगर A to the power 0 कोई भी मान दिया रहे अगर A to the power 0 दिया रहता है इसका valuation हमेशा क्या होता है एक होता है इसलिए हम लोग का A plus B to the power अगर whole 0 देता है तो इसका value कितना आता है 1 आता है सेम conclusion लेबल सा हम लोग बात करते हैं अगर A plus B to the power 0 के बात 1 देता है यानि power में जब भी 1 रहे तो वह नंबर सीम उतर जाता है मतलब जो नंबर आपके पास है वही नंबर आपको classes में आ जाता है मतलब क्या आता है कि A plus B दिया हुआ है तो यहां पर हम लोग क्या करतेंगे A plus B अगली conclusion की बात करते हैं अगर A plus B का 0 दिया है 0 के बात 1 होता है तो 1 के बात क्या होगा यानि जब 2 आता है तो आपके पास जन्री फर्मुला आने लगता है कौन सा फर्मुला आता है वह थोजाशा आप लोग ध्यान दिजेगा फर्मुला आपका आता है A A square plus 2 A B plus क्या होता है B square confirm होता है अगर इससे तो हटके हम लोग फर्मुला ड्रेवेशन की बात करते हैं तो हम लोग के पास आता है A plus B the whole Q का आता है फर्मुला जो भी लोग इस चेप्टर को पढ़ लिए होगी यह बाइनोमील एक्प्रेशन यह तो उनको थ्वासा आसान रहेगा हलाकि यह चेप्टर में कुछ है नहीं यह डिपेंडेबल करता है हम लोग के अधार पर कि यह topic कौन सा पढ़ा जाता है और अधिकास्ता टीचर आपको पढ़ाते हैं अधिकास्ता टीचर लोग यहां सकती तक बतायते हैं नौर्मल चार के बाद पांच आ गया तो तो पूछो कि दूर कहीं है लेकिन नौर्मली हमारे पास आगर आपको दे दे देता है यानि ए प्लस बीट दिपार अगर होल टेट आप चार देता है तो हम लोग इसका फर्मूला के एक्जबिशन कैसे करेंगे हम लोग किस तरीके से फर्मूला बनाएंगे क्रियेट करेंगे और किसकी अधार फर हम लोग चार पांच छौ साथ करी लिख सकते हैं इसमें से मैं कुस लोगों को पढ़ा चुका मतलब इससे जो क्लासिक हुआ उसमें से कुछ लोग फर्मूला यहां पढ़ लिए हैं तो मैं तो आप लोग से एक जन से मैं पूछूँगा उसके वाद मैं फिर बता रहा हूं चलिए थ्वासक खड़ाओ यह आप काधल बुलीश का फर्मूला क्या होगा है हुआ हुआ है हुआ हुआ है कि इस प्रफ चार अधिए कि अधिर यह फिए यहां रहे है और यह मेरे ट्रीट्ली लेवल से हम लोग पढ़ा चुके हुए हैं जब भी जनला आप लोग के पास आप लोग सोते हैं इतना बड़ा इसको फर्मूला याद के से हुग यह एक ट्रिक के मादें से याद है ज लुख गोल दें एक प्लस बीड़ी पार पोल डेका यहां पर डेक अड़ेका हम लोग अगड़ देते हैं तब यहां पर यहां पर बीस भी टेरते हैं पावर में तो फर्मूला निख लेंगे इतना का लेवल से पढ़ा दिया जाता है लेकिन यह फर्मूला का ड्राइबर स लुख लगता है कि यह जो टोटल टॉपीक होता है इसमें सवाल भी पूछने लगता है जैसे कभी अपको देगा एक्स प्लस बीस अप्लस तीस का होल यहां पे किबर देगा पचास अब यहां पर बच्चे का फर्मूला तो हमको आज तक पढ़ाया ही नहीं है तो उसके ल प्लस दस प्लस दस के पावर में अगर देता वन जिरो टू एक सदो तब भी इसका अमने कालेंगे तरीका क्या है कैसे हम लोग निकालेंगे तो आज का जो टॉपिक हम लोग पढ़ने जा रहा है यह टॉपिक को हम लोग कैसे पढ़ते हैं चलिए मैं थ्वासे स्टाइड क जो चैट हो चाहिए कौन साट होना चाहिए ट्रेंगूलर चैट क्या बताता है सबसे पहले हम लोग के पास जो भी सिम्लों को याद कर देंके लिए बता जाता है कैसे कैसे आप लोग fundamental याद कीजिए गारे बाई एक बिंग्स देखिएगा जब फिक्षी देखिएगा जब वाल साखा जो रात तो ना चीला होने लगता मतलब लगता मतलब कमी हो जाता जिसकी वजह से लीचे के तरह जूप जाता ऐसे ही पार्ट में आपको एक ट्रेंगुलर चैट पढ़ा जाएगा जिसमें आपका टॉपिक होगा वन से स्टार्ट होगा कोई भी थ्यूरम आप लोगी स्टार्ट कर किजिएगा तो यहां पर हम लोग का अब दिखेंगा यहां पर कैसे हम लोग पड़ते हैं बहुत सारे लड़के लोग फ़र सा घलती कर देता है इसी को बनाने में जिसकी वज़े से यह फर्मूला उनको याद नहीं होता है और वह फर्मूला अगर हम लोग क्रियेशन कर लेते हैं तो दुनिया का ऐसा कोई भी आ लेते हैं आभ जा carriage कर दो दो से बाहर में फिर मुल्य है और इसके बाहर में फिर मुल्य के दूर्म दिखेंगो इसके बाहर번 कितना होता चाहर चाहरे कितना होता ह्या हूँ चरग शोचारКव पांच फिर एक तो मैं सबसे पहले यह आपको बता दो यह जादे इंपॉर्डेंट है इसमें हम लोगों को टॉपिक हरे एक टॉपिक पे हम लोगों को डिपेंडेबल होता है अगर किसी के पावर में आपका मान जीरो दिया रहा है क्या दिया रहा है जीरो तो उसका होता है यह जो फर्मुला होता है वन का होता है यह जो होता है टू का होता है यह होता है थी का यह होता है फॉर का यह होता है फाइफ का लिखना होगा तो आगे लिख लेंगे इसके बाहर लिखिए वान पांच एक कितना होगा छे दस पांच कितना होगा फंदरा दस दस कित है इससे मतलब लुग पढ़ने से क्या benefit है यह पढ़ने से आपको ये left होगा ये चैप्टर के अधार पर आप लोग सारा topic को एक बार में clear out कर लिए। क्लिये हैं अब कांसा है दूर को pair करने के बाद इस दूरों को pair करने इस तोनों के बाद यह चार बना हुआ है इस तोनों के बाद यह चार बना हुआ तोले कबा अभी आज तो पहरा दिन है यह टॉपिक पढ़ाने का यह हम लोग का ट्रेंगुलर चैट है जो बैसिकली आपके क्लासे से बताया गया है इसमें अगर पचास तक भी आप लिख लें तो यह कम ही है अभी इस सब होता है अगर आपसे नॉर्मल पूछा जाता है कि ए प्लस बीदा होल स्कार का फर्मुला अगर इतना ही क्यों होता है कि ए प्लस बी का होल स्कार का फर्मुला एस्कार प्लस टूए भी आ प्लस बी एस्कार क्यों होता है यह क्यों होता है इतना फर्मुला क्यों होता है इसके अलावे और भी तो कुछ फर्मुला हो सकता है ना तो लड़का काता है कि सोरी यह नहीं होगा फर्मुला तो हो सकता लेकिन यह फर्मूला इतना आया तो आया कैसे है किस तरीके से इतना फर्मूला ड्रेविशन करने के लिए अच्छे अच्छे तीचर या अच्छे दोस्त आपके बहुत अच्छे आपके बताते हैं जो भी बताते हैं वह किस नॉर्मल बताते हैं के कि अगर बाबू, A, plus B, कम, whole square यहाँ, दिया हुआ है, इसका मतलब हका है, यहाँ, दो partition दिया हुआ है, दो बार दिया हुआ है, इसका मतलब, उस बात को कितना बर लिख देना है? दो बार, मतलब हमको लिख देना है, A, plus B, I, into, क्या? यह प्लस बी यह अम लों का कितना लिख दिये जो बार ऐसे फ्रोग्रेशन में यह तो सब बच्छा चोड़ा चोड़ा बच्छा लग से इसमिए क्या प्लस बी के साथ रखता है बी में इसके साथ रखाल जाता है यह अधर होता है ऑद इसंग इसे गुना करते हैं इवह निंघ अब फी यह उतार और वी में अधियर में पीजह कलते हैं क्लत की होता है द्यान दीजिएगा तो असा समझ में आपको टोटली आएगा लेकिन यह जो होगा यह च्छटा सतों नहीं करना है लेकिन जब इससे हाई लेबल में आप जाएगा जब इससे स्ट्रॉंगी तरीका से आप लोग पढ़िएगा तो आप कैसे बना सकते हैं इस टाइप के पार् आता है तो हम लोग कैसे भी फॉर्मूला के बना सकते हैं तो द्यान दीजिएगा हम लोग क्या बता रहते हैं प्लस ए में इतना माना आया अब देखिए यहां पर एस कर दिया तो एक बी और भी हैं अब किसा दोनों तो अलग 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 नहीं है अगर आप तो चार में त सब्सक्रicação करेंगे तो कितना होता है रोे अगलाग लग और मिलाने के बाद क्या किया रहा है लेकिन जब इसे से हाई लेवल में आप जाएगा तब आपको कैसे सीथ करना हुआ कि इतना ही फॉर्मुला होता है यह इतना ही होगा कैसे हम लोग कैसे स्टार्ट करेंगे तो उसके लिए हम लोग के पास ठीक थोड़ा सा होना चाहिए और वह फॉलो के लेबल से हम लोग तब तक यह ट्रीकली वेप से बना भी नहीं सकते हैं यहीं बात होगा यहीं कि इसके अध्यार पर हम लोग स्वासा ही है इसे इसे सॉल्फ कर पाएंगे तो बैसिकली क्या होता है आपको बात समझने आ जाएगा देखिए क्या है मैं बात कर रहा हूं कि यह को संक्या दिया के यह है यहां तोटल वैयूशन के अंदर में हम 2 की बात कर रहे हैं 2 के पहले आंट इसके पहले पहले क्या आता है उसके बाद क्या आया और उसके बाद फिर क्या मैंने का मतलब है कि यहां से उस फर्मॉले के अधार पर यह ट्रीक आपका इस्टार्ट हो जाया अपको सबस्क्राइब कर सकते हैं जो जर्रेलिया आपके केंपर जो लेकिन यह कैसे है इसका ड्रेवेशन क्या करते हैं किस तरीके से करेंगे इसके लिए नॉर्मल पर्मॉटेशन का हम लोग यूज़ करते हैं जहां पर और यूज़ किया जाता है दो टॉपिक आपके क्लासे में भी हुआ होगा और यूज़ करने वाले हैं कैसे होगा फुरा को घ्यांदी देगा जब भी हम लोग के एस्कारिंग पर्फर्मेशन में लिखना होगा तो हम सी जीरो से स्टार्ट करेंगे कहा से स्टार्ट करेंगे जीरो से हमेशा सी का मतलब जो नीचे माला कार्स होगा हमेशा कितना हूँ नंबर आपको लिखना है हमेशा आप जीरो से स्टार्ट किजेगा जीरो को दिक्कत किसी को नहीं नहीं होगा आप जीरो से स्टार्ट किज और इन्टू एक नमबर जूटता है मतलब ही इसमें क्या जूट जाता है अब आगागा टिक्स की बात करते हैं तो nc1 हो गया तो वन के बाद अगला मान क्या आएगा थो यानि nc2 x2 और इसके पास क्या हो जाएगा अब देखिए लास्ट हम लोग कहां तक छोड़ेंगे जो तक अब इस फर्मुले के आदाहर पर हम लोग इसका फर्मुले करेंगे कैसे इंसर आएगा मैं यह नहीं आपको बता रहा हूं तो थोटल बात आपको समझ में आएगा यह क्या है नह अब देखिएगा मैं भी बात कर रहा है यह आपका फोर सा टोपी हो गया अब ड्रेविशन हम लोग फर्मुला यहां से लिखते हैं एंड कमान जो पावर हम लोग का एंड कमान होता है किसका मान होता है एंका मतब एंड कमान हम लोग के पास दिया हुआ है दो सी जियो और यहां पर एंक सी रहेगा और एंड कमान फिर क्या हो जाएगा दो फलस यह एंसी वान दिया हुआ है तो walking आपकलस प्लस nc2 nc2 का मतलब 2 c2 और x24 n-2 n का मान दो और 2 में से 2 क्या जीरो इंटू y2 मतलब क्या हो जाएगा y2 चला हम लोग आगे बात करेंगे समझ में आ जाया गाइगा वाई साव हमें सब लोगा कि क्यों को जाएगा क्यों सब होगा प्लस इसका मान आपका वजागा दो यहां पर दिया न दो शार्ण लिग देंगे और X में Y से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा A plus Y 22 आप कमान हम लोग का कितना हो जाएगा फिर 1 और यहाँ पे X पर पावर 0 कमान कितना होता है 1 और 1 में Y square से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा Y square देखें तो यही ना formula हम को चाहिए A square plus 2AB plus B square यह निए एक स्क्राइब यह प्लस यह जो हम लोग का फर्मुला फ्लस बीदाब फुल एस्क्वाइर के लेकिन आप बोलेगा सर इसका बहले वेस्टन एक का है होता है यहां पे एक क्यूं होता है आप दिखाएए तो सही रूफ करके का है एक होता हम क्यूं लिखेंगे सर किस अब बटा फ्यक्तोरियल आप इंटू एन माइनस क्या यह जैनली आप फर्मुला यूज करेंगे आप लोग बना लेगे चलिए पहला बात कर रहे हैं हम इसका मान कर रहे हैं दो सी जीरो उपर वाला एन का मान दो है आर का मान कितना है जीरो चलिए एन का मान मतलब दू बन अब इसका मान कितना था अब चलिए यह बहुत आप इसका इसका वाला इसका वहीं करेंगे तू सी टू यहीं पर लाहन है ना दो सी टू यहीं है ना अब इसका मान एक कैसी आता है हालाकि यहां से देख के लिग वाहताव है नीचे व्हाम करेंगे नीचे वालार के लेऀ यहां सामक है वंके लूट एम से काम करेंगे यह फर्मुला के लेबल सामनों काम करेंगे उपर वाला n factorial धिया यहानी दू कुझे कटना एक बट्टा नीचे वाला दू दिया यह तो दू कुझे कतना एक आए यहां पर दिक्कत है कितना होगा यह खताम होगा यह यह तो कोई दिक्कत होगा किसी जन को नहीं दिक्कत होगा एक टॉपिक मैं छोड़ा सावसे टॉपिक भूल ना ओँ जो भी यहां पर जितने भी जल्पी यहां पर है जो हम्हार प्रजिंट है आपको निकाला जिहान ज़्यगा जिनको मन करता वो लिख लेंगे जिनको नहीं मन करता लेकिन एक टॉपिक आप लोग बना कर दिखाएगा कौन सा W प्लस X W प्लस X Confuse मत हो येगा भई 23 फोल तेज तर अब 23 का यह 23 मत बना कर दिखाए तो आप 70 नहीं बना कर दिखाए बना कर दिखाए इसका एंसर कैसे आएगा आपके पास टाइमिंग दो से तीन मिनिट या पांच मिनिट का टाइमिंग हम देते हैं मैं बात कर रहा हूं जहां दिखेगा आपको मैं कुशन दिया हुआता है W एक्स तु दिपार खोल से बेंगा दिया हुए थे मतलब टेका ठाटा कर दिया हुए थे ऐसे कंफी हम लोग कैसे बनाएंगे फॉर्मूला और किस तरीके सी स्काडरेशन करेंगे तो सबसे पर हम लोग के पास ट्रेंगुलर चैट बना चाहिए यह जो चैट है यह पहले खाइब इसको त्यार कीजिए और जब तक ट्रेंगलर चैट नहीं वडएगा तब तक हमु किया जा सकता है कैसे कि जाएगा मैं थुरह से ऐसे बना रहा रहा हूं कि पीछे का आगे तो आगे तो और ते नीचे का इसके बाता है तो आएंगे आप 15 20 ऐसे करके आप उपर चल रहेएगा तो मैं तुछा से आठ का बताता हूं चार्ट का बता हुए तीन का बता हुआ या दो का उसके आठ का बताता हूं आठ का जब भी आपको बताएगा तो यह समगा काम पड़ने वाला है लाज कहा तक आया यह जीवा के इसके इदर कितना आएगा एक छोवे कितना होता है साथ पंदरा चोवे कितना होता है एक काई नहीं होगा तुम्हें बोल नहीं हो इसके बाहर वन इसके बाहर वन इसके शाथ कितना होगा अच्छाइश एकफ पैश पैशिस कितना होगा हाथि पैश पैशिश you हुआ सब कर देजरत अनल कि आइ हो गया अब ये फोरुऑ अब हम नों ढाय अगले वीडियो में जो भी हम लोग मतलब इस से आगे वाले पढ़ने वाले हैं उसमें टोडल का टोडल हम लोग कर लेंगे कि कैसे हम लोग फर्मुला इस निका लेंगे तो फोर से जैनली द्यान दीजेगा प्रेस्ट लास्ट यहां पिम्चो में टॉपिक आपको बता रहा हम को सत्रह तब इखना होगा चलिए ठीक है सेवेंटिंग क्या कर लेते हैं यह प्लस मिड्ली पावर फॉल से चले 17 का हम लोग कर लेंगे कैसे करेंगे स्टार्ट करेंगे एंसीजी जी रो से शीड़ी पावर एंट प्लस एंसीवण एक्स पॉण एटू इंटो य X to the power N minus 3 into YQ, आगे बढ़ते जाए, प्लस N C 4, X to the power N minus 4 into Y to the power 3, प्लस N C 5, X to the power N minus 5 into Y to the power 5, प्लस N C 6, X to the power N minus 6 into Y to the power 6, प्लस N C 7, X to the power N minus 7 into Y to the power 7, जान दीजेगा फ्लिस्काइड इप्लस, यह ज्यादा हाड़े वह लही है, बट सिंप्लेस्ट मेटर में यह टोपिक आपका है, इसमें कैसे हम लोग बनाएंगी, यह टोपर सफोकस है, साथ तक हो गया, फ्रेट, N C 8, X to the power N minus 8 into Y to the power 8, N C 9, X to the power N minus 9 into Y to the power 9, प्लस N C 10, X to the power N minus 10 into Y to the power के जाँगे, आगे तोट सम्लोग बनेंगे, N C 9 के 10 के पाद 11, X to the power N minus 11 into Y to the power 11, प्लस N C 12, X to the power N minus 12 into Y to the power के जाँगे, प्लस N C 13, X to the power N minus 13 into Y to the power 13, N C 14, X to the power N minus 14 into Y to the power 14, प्लस N C 15, X to the power N minus 15 into Y to the power 15, आगे हम लोग तोसे बनाएंगे, 2-4 and 16-1 to 18-16 Pniejsze 17 एच्टी 17 एच्ट्ट इपार एक्ट्फरीबएशन बनाएंगे दिए नहीं तो पृमिला बने गाएंगे यह फर्मुला का स्ट्रक्चर हुआ ये क्रियेशन हुआ अब इसके बाद पचीज का तीज दे आता है तो लिखना पड़ेगा कोई पाइन है भी कल्पी नहीं है उसका हम लोग उसके लिए द्रेवेशन करेंगे यहां तक जो लिख लिए तो इसको लोटाउन कीजिए फिर इसके बाद मैं करेंगे 27 अब sipण नहीं मिटा पाएंगे लेकर आपको फिर आगे लिखना होगा अगला पीर हों सट्रा ओड हां यह करता चलता जाया सथ त्र व्यां फिर इस क्लिए गां क्रोड़ीशन सत्रा चलता जाएगा 17 पिर यहां 17 यहां कितना डालेंगे 17 यहां बीकिता डालेंगे 17 फिर यहां 17 यहां पर 17 और जगा भी कहीं एन आन आपका दिख रहा है दिख रहा है ना 17 फिर यहां कितना होगा 14 कितना होगा 13 यहां कितना होगा 12 यहां पे एक मान बढ़ेगा तो दुसरा मान यहां पर इमान घट रहा है यहां हो गया हो गया यहां साथ हो गया क्या हो गया साथ के बाद यहां नौना होना चाहिए हो देखी जेगा यहां किता हो जाएगा साथ के बाद छे यहां पर पाच यहां पर चार अि यहां नौने यहां बाद यहां पर और यहां पर निफिदाय मेखें आफ इसके को मुणा है कि अब यहां यहां जहाँ एक्स है वहां वहां लिखना होगा ए और जहाँ जहां वाई है वहां वहां कै还是 us B, क्योंकि कोसर में दिया हुआ है A plus B के रूप में W plus X दिये थे W plus X दिये थे W plus क्या दिये थे X, तो W जहां जहां X से वहां वां क्याड़ना होगा W, यहां क्या हो जाएगा W, और यहां क्या हो जाएगा W, और यहां क्या हो जाएगा इसके बाद जितने भी एस्टेप में हम लोग का दिया हुआ है यह सत्रा पर इसका अगला कंक्लूजन इसका यह ऐसे करके वाभू हम तूटल का टूटल मान इसका कमीनेशन कर लेंगे मतलब जितना भया हुआ है यह सबका पहले वैल्योस से निकालेंगे चलिक एक कोई बैल्यूसर में बता रहा हूँ कि इसका एंसर कैसे निकालेगा जैसे मौन नहीं बनाए हुए है तो भाई उस कमान ऐसे लिखेगा सत्रा सी चौदा फर्मूला मैं बता हुआ ते कुछ देर पढ़िए क्या कीजेगा सत्रा फेक्टोरियल बटा चौदा फेक्टोरियल और सत्रा में से फिर कितना सत्रा सत्रा फेक्टोरियल क्योंसा लिखना होगा कहां तक लिखना होगा सत्रा अब धिया किसे सत्रा गुने मैं सुल करoff कितना होगा अब बटा चौदा किया और इसका कितना हो गया तीन यह 14 फेक्टरियल दिया है आप फेक्टरियल चौदा गोसे तो चौदा गोसे खत्तम हो जाई पूरा कड़ जाई चौदा बचा कितना तीन के लिए आप लोग लिए तीन बने के लिए तना लुट आप चालीस और सब्सक्राइब कर देंगा जो भी एंसर आएगा वहां चालीस और गूने तो ऐसे कोस्टन की जनरली यह बाइनोमिय त्यूरम है जहां पर कैसे भी किसी भी तरीके साम लोगे एक्जिबिशन लेबल से कितना हुं का सवास और कितना हुं का डिगरी के बरजन भी निकाल सब्सक्राइब को दिक्कत होगा इसके बाद इसके बाद जो इसके बाद मैं फिर आपकी इंफोर्मेशन करने वाला हुं कि स्टरीके से आप लोग क्लास अरिजमेंट कीजेगा और क्या से फोकस के मादें पर टॉडल टॉपिक कीजेगा तो बस आज करिए आप इतना ही नेक्स्टे के क्लासे में आप लोग फिर पढ़िएगा मतलब अग झाल